Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. Friend, कैसे हैं आप लोग? आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं फुल लेग वैक्सिंग। और ये फुल लेग वैक्सिंग देखिए हम नॉर्मल वैक्स से करके आपको बताएंगे, क्यून बी का नॉर्मल वैक्स है जो अभी हमने दिखाया था। और सबसे पहले हम स्किन पर टेलकम पाउडर लगाएंगे जिससे कि जो हेयर हैं लेग के वो स्किन से अलग हो जाएं। देखिए आज हम जो वैक्सिंग दिखा रहे हैं बहुत ही लाइट हेयर में ये फुल वैक्सिंग होगी। और इस वैक्स को हमने देखिए गुनगुना किया है, इस तरह से पिघलाया है जो अभी हमने दिखाया था आपको, उसकी पतली लेयर अब हम इस तरह से अप्लाई करेंगे। फुल वैक्सिंग देखिए हम करके बताएंगे, लेकिन बहुत ही लाइट हेयर है क्योंकि हर एक की स्किन का अपना अपना अलग तरीका होता है, अलग अलग तरह के हेयर होते हैं हर एक के। तो यहाँ देखिए आज जो वैक्सिंग होगी बहुत ही लाइट हेयर हैं, लेकिन friends हम बता दें कि कितने भी लाइट हेयर होते हैं जब वो रिमूव होते हैं तो लेग की स्किन आप देखिएगा एकदम फेयर नज़र आएगी। वैक्सिंग से हेयर तो रिमूव होते ही हैं, लेकिन साथ में जो टैनिंग होती है वो भी रिमूव होती है और उससे हमारी स्किन का कलर एकदम फेयर दिखाई देने लगता है। आज हम वही दिखाना चाह रहे हैं आपको। हेयर अभी हमने आपको दिखाए, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है, बहुत ही गैप के साथ में लाइट हेयर है बिल्कुल, और ज़्यादा ब्लैक हेयर भी नहीं है जो आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देते। तो लाइट हेयर में वैक्सिंग करना काफ़ी मुश्किल होता है और लॉन्ग हेयर में वैक्सिंग करना इतना मुश्किल नहीं होता है क्योंकि वो स्ट्रिप पर अच्छे से चिपक जाते हैं, पकड़ कर लेते हैं स्ट्रिप पर और हम आसानी से उनको रिमूव कर देते हैं। और ये देखिए लाइट हेयर में ये अगर हमारा प्रॉपर तरीके से वैक्सिंग का काम नहीं हुआ या हमने स्किन को टाइट स्ट्रेच नहीं किया तो फिर वैक्सिंग ढंग से नहीं हो पाएगी और हेयर जड़ से नहीं निकलेंगे। यहाँ देखिए आज हम वही लेकर आए हैं आपके सामने कि बहुत ही लाइट हेयर हैं, लेकिन बस ये ध्यान रखना है कि वैक्स की पतली लेयर लगाएं और दूसरी बात ये स्किन को टाइट हम स्ट्रेच एक हाथ से करके रखें। ये देखिए बैक पोर्शन पर हम कर रहे हैं, कोई किसी तरह का क्लाइंट को हमने खड़ा नहीं किया है, लेकिन फिर भी इस तरह से आप करेंगे। अभी हेयर का जो डायरेक्शन है बैक साइड में तिरछा है, तो हमने तिरछी स्टेप को लगाया था।
अब ये देखिए फुट के पास हम जो कर रहे हैं इस तरह से करेंगे। यहाँ हेयर बिल्कुल नहीं होते हैं, क्योंकि हेयर नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी जो टैनिंग होती है उसको रिमूव करना बहुत आवश्यक है, इसलिए इस पोर्शन पर भी हमको वैक्सिंग करनी चाहिए। कुछ लोग इस पोर्शन को अवॉइड कर देते हैं, इस पोर्शन पर वैक्स नहीं करते हैं, लेकिन करना चाहिए क्योंकि एड़ी के पोर्शन पर काफ़ी टैनिंग होती है, डेड स्किन होती है, वो सब निकलने का काम वैक्सिंग द्वारा हो जाता है। देखिए हाफ लेग वैक्सिंग बहुत अच्छे से हो गई और नीचे के पैर की जो स्किन थी इतनी लूज नहीं थी जितने की ऊपर के पैर की आप देखेंगे। फुल लेग वैक्सिंग का नज़ारा आप बिल्कुल ध्यान से देखिए और लाइट हेयर में PROPER WAY में करने का तरीका। अब हम घुटनों के पोर्शन पर हमने इस तरह से वैक्स लगाया और फिर बिल्कुल स्ट्रेच करते हुए स्किन को हमने ये स्ट्रिप को सही तरीके से खींचा है, जिससे कि सारे हेयर निकल गए और टैनिंग ज़्यादा थी, यहाँ भी हेयर नहीं थे। अब ऊपर के पोर्शन पर हम ले रहे हैं तो यहाँ बारीक हेयर काफ़ी हैं, जो देखने में भी इतना हो सकता है आपको PROPER WAY में दिखाई न दे, क्योंकि कलर बहुत लाइट है हेयर का, इसलिए। और यहाँ भी देखिए हम ध्यान से करेंगे, इस पोर्शन पर बहुत ध्यान से करनी चाहिए स्किन को स्ट्रेच करते हुए, क्योंकि स्किन यहाँ की काफ़ी नाजुक होती है और थोड़ी लूज भी होती है। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही जल्दी अगर हम सिस्टमेटिक वैक्स को करते हैं तो वैक्स का काम हो जाता है और तरीके से हमने फुल लेग बहुत आसानी से बैठे-बैठे हम करके बताएंगे। कई बार कुछ लोग खड़े करते हैं, कभी तिरछा करते हैं, वो काम नहीं, हम बहुत ही आसानी से एक लेग को मोड़ने का काम क्लाइंट से करवाएंगे और इस तरह से वैक्सिंग करेंगे। फुल लेग वैक्सिंग विश्वास है आपको फ्रेंड समझ में आ रही होगी। इससे पहले ढेर सारे हमारे वीडियो आपने देखे थे वैक्सिंग के, तो आपको फिर भी समझ में आया होगा। और ये फुल लेग वैक्सिंग बहुत ही सेंसिटिव स्किन पर हम कर रहे हैं, जो आप देख रहे हैं। इस तरह से देखिए हमने सारे हेयर को रिमूव किया है और ये तिरछा पैर करके अब हम इधर से भी इस तरह से वैक्स करेंगे। बिल्कुल हम पैर को टर्न करते जाएंगे और वैक्स करते जाएंगे। फुल लेग वैक्सिंग इस तरह से करनी चाहिए। फिर भी अगर डाउट है, ब्राइडल का आ, मामला है, तो फिर हम उसको खड़े करके हम चेक करेंगे कि वास्तव में कुछ हेयर रहे तो नहीं। यहाँ देखिए फुल लेग वैक्सिंग बहुत ही जल्दी हो गई बातों ही बातों में, और विश्वास है आपको बिल्कुल समझ में आई होगी कि फुल लेग वैक्सिंग किस तरह से एक बैठे-बैठे कर सकते हैं हम। अब हम डिस्पोजेबल नैपकिन से वॉश किया है हमने और उसके बाद में स्किन को खुला नहीं छोड़ेंगे, या तो हम कोई टोनिंग करेंगे या फिर मॉइस्चराइजर के साथ में मसाज देकर लेग को छोड़ेंगे। आप देखिए हम दोनों लेग को दिखाएंगे, दोनों लेग में कितना अंतर आया वैक्सिंग के बाद में और वैक्सिंग बिना किए हुए लेग को देखिएगा आप। और विश्वास है फ्रेंड्स आपको ये हमारा काम करने का तरीका, समझाने का तरीका ज़रूर समझ में आया होगा। अगर एक परसेंट भी आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो फिर प्लीज़ लाइक करना नहीं भूलिएगा, शेयर करना नहीं भूलिएगा और साथ में अभी तक आपने बेल आइकन पर क्लिक नहीं किया है तो वो भी बटन दबाइएगा। ये देखिए दोनों पैरों में अंतर दिखाई दे रहा होगा, इस एक पैर का फेयर कलर है, दूसरे का इतना नहीं है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, और तब तक के लिए आपसे विदा लेकर धन्यवाद।